आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ शिमला मिर्च प्याज की बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी, जिसे आप मिनटों में बना सकते हैं और कोई भी इसे देखेगा ना तो खाए बिना रह नहीं सकता, क्योंकि ये बहुत टेस्टी लगती है सब्ज़ी और मिनटों में बन के तैयार होती है। जैसा कि आप टेक्सचर देख सकते हैं, देखिए कितनी सुंदर लग रही है सब्ज़ी ना, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। रोटी या नान के साथ इसे एंजॉय करिए, चाहे दाल चावल के साथ, सबके साथ ये बहुत अच्छी लगती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और उसके बाद से गर्म होने देंगे। इसके बाद आधा चम्मच इसमें हम जीरा डाल देंगे। जीरा थोड़ा सा भुन जाएगा तब इसमें दो बारीक कटा हुआ प्याज इसमें हम डाल के इसको थोड़ा सा भुनेंगे, इसको लाल नहीं करना है हमें। तो यहाँ पे देखिए इसके साथ हम मिर्ची भी डाल देंगे, तीन से चार मैंने मिर्ची इसको लंबे लंबे स्लाइसेस में कट करिए ताकि देखने में भी अच्छी लगे। थोड़ा सा भुनेंगे इसको, लाल नहीं करना है ताकि इसका थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए। तो यहाँ पे देखिए इसको मैंने थोड़ा सा भून लिया है। अब क्या करना है, यहाँ पे मैंने देखिए दो प्याज के पेटल्स लिए हुए हैं, ये कलियाँ इस तरीके से अलग कर दी हैं। इनको हम थोड़ा सा मिक्स करके थोड़ा सा भुनेंगे ताकि इन प्याज का भी जो थोड़ा सा कच्चापन है वो निकल जाए। इनको बिल्कुल सॉफ्ट नहीं करना है हमें। तो देखिए यहाँ पे अब इसको मैंने अच्छे से मिक्स किया। अब थोड़ा सा नमक, चुटकी भर नमक इस पर डालेंगे ताकि प्याज का कलर भी एक अच्छा आ जाए और इसमें एक टेस्ट आ जाए। तो बस यहाँ पे इसको फिर से मैंने अच्छे से मिक्स किया है और ढक के इसको हम एक से दो मिनट के लिए पकने देंगे धीमी आंच पे। इसके बाद इसको देखिए ढक्कन हटा के एक बार फिर से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे इसके बाद इसको मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो बेसिक मसाले हैं जो घर में होते हैं वही मसाले डालने हैं। बस आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच यहाँ पे मैं डाल दूँगी लाल मिर्ची का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच यहाँ पे हम डाल देंगे गरम मसाला और आधा चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। तो बस यहाँ पे अब इसको फिर से अच्छे से मिक्स करके हमें भुनना है। तो बस यहाँ पे पहले इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। देखिए मसालों को देख सकते हैं, बहुत ही इजी रेसिपी है। अगर घर में कोई सब्ज़ी नहीं है ना तो आप सिर्फ इसे प्याज से भी बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि शिमला मिर्ची डालना है आपको इसमें। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया है। अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे दो टमाटर की प्यूरे वो डाल देंगे। दो टमाटर लाल लाल लिए थे मैंने, उनको मैंने अच्छे से मिक्सर में पीस लिया। अब फिर से इसको अच्छे से मिक्स करके इसे हम ना अब थोड़ा ढक के पकाएंगे ताकि जो प्याज है वो आ, क्या कहते हैं अपना जो सारा चीज़ है और तेल ऊपर आ जाए। यहाँ पे टमाटर भी अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे अब ढक के मैं पका रही हूँ उसको। देखिए थोड़ा सा मैंने इसको पाँच मिनट ढक के पकाया है।
और ये देखिए कितना तेल जो है वो ऊपर अच्छे से आ गया है। एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ और उसके बाद यहाँ पे दो शिमला मिर्च मैंने देखिए कुछ इस तरीके से काट के रखा हुआ है तो वो डाल देते हैं और दोबारा से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे आप शिमला मिर्च जो है वो ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो क्वांटिटी को आप डबल कर लीजिए। अब ढक के इसको मैंने देखिए पाँच मिनट पकाया है लो फ्लेम पे और बीच में एक बार चलाया भी था इसको। तो बस यहाँ पे एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और देखिए सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है देखने में ना, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। और यहाँ पे अब मैं डालने वाली हूँ इसको और ज़्यादा बढ़िया बनाने के लिए दो चम्मच यहाँ पे घर पे जो मलाई होती है ना, दूध पे जमी हुई, वही वाली मलाई है, डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और मलाई डालने के बाद इसका कलर देखिए इतना बढ़िया आ जाएगा। और बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो आप तेल अगर कम भी डाल के बनाएंगे ना तो मलाई जब आप लास्ट में डालेंगे ना तो वो भी अपना जो है घी जो है रिलीज़ करेगी, तो उसके भी बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। तो अच्छे से मलाई मिक्स करने के बाद कलर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आ गया है। बस अब इसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे और फिर थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सब्ज़ी जो है वो जले नहीं। थोड़ा सा ही डाला है मैंने और पानी यहाँ पे, और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करके ढक के हम पकने देंगे जब तक तेल जो है ना वो सारा ऊपर ना आ जाए। तो बस ढक के पकने देते हैं यहाँ पे लो फ्लेम पे। और देखिए तेल सारा ऊपर आ गया है और सब्ज़ी यहाँ पे बनके तैयार हो गई है। प्याज शिमला मिर्च की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार होती है, यकीन मानिए। आप आज ही इसे बना के ट्राई करिए, आपको खुद पता चल जाएगा कि सब्ज़ी कितनी बढ़िया बनी है। अब यहाँ देखिए इसको सर्व कर रही हूँ। सर्व करने से ही आपको दिख रहा होगा, देखिए शिमला मिर्च भी बहुत ज़्यादा नहीं पकी है और प्याज भी नहीं, इसका टेक्सचर जो है शिमला मिर्च का और प्याज का जो मिठास है वो बना हुआ है और बहुत टेस्टी सब्ज़ी लगती है। यहाँ मैंने इसको थोड़ा सा टमाटर से डेकोरेट कर दिया और देखिए सब्ज़ी कितनी दिखने में सुंदर लग रही है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप भी इसे ट्राई करिए और कमेंट बॉक्स में मेरे को आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye.